Hello friends, dailyastrotips में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज हम राहु के eleventh house के बारे में बात करेंगे, गुड बैड और रेमेडीज़ की। तो दोस्तों स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि राहु eleventh house में नीच का होता है। बाकी डिटेल में स्टडी के लिए आप एक अच्छे होरोस्कोप रीडर से कंसल्ट कर सकते हैं। चलिए गुड एस्पेक्ट से स्टार्ट करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों राहु अपनी दशा में हो तो ऐसे जातक को ज़मीन से उठाकर आसमान पे बिठा देता है, लाइक हम जिसे कहते हैं बिलियनियर तक बना देता है ऐसे जातक को। और धनवाई मैसिव, एक बार में हम कह सकते हैं बहुत ज़्यादा वेल्थ देता है। और सेल्फ मेड होगा, सेल्फ मेड बनाएगा ये सारी चीज़ें। दूसरी एक्सपेक्ट बात करूँ तो दोस्तों इसका एक नेगेटिव साइड ये है कि इसका असर बच्चों पे पड़ता है, इन the sense ऐसे जातक का या तो एक बार मिसकरेज या abortion once in a life time ज़रूर होगा। अभी तक की जो मेरी अपनी स्टडी है जिसके अकॉर्डिंग मैं ये कंफर्म कह सकता हूँ कि ये निन्यानवे परसेंट चांसेस है कि मिसकरेज या अबॉर्शन के चांसेस हो सकते हैं ऐसे जातक के साथ। और संतान उत्पत्ति में देरी या डिले समथिंग ऐसे रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स रह सकती हैं। बाकी ऐसा जातक अपने फादर या अपनी फैमिली के साथ रहे, स्पेशली फादर के साथ अलग ना रहे, तो उनकी हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा है। और इससे घर धन धन में कोई कमी नहीं आई आएगी, उल्टा धन बढ़ेगा और प्रॉस्पेरिटी फैमिली की इंक्रीज होगी। तो ये कुछ गुड एस्पेक्ट है। बैड एस्पेक्ट की बात करूं, एक तो दोस्तों स्पेकुलेशन या जुआ सट्टा, इसमें अपना धन गवा सकता है। लेग्स, ईयर या बैकबोन के रिलेटेड मेडिकल प्रॉब्लम रह सकती हैं ऐसे जातक को। बाकी वाद विवाद, धूर्त कार्यों में या बुरे चीज़ों में इनमें सम्मिलित, शुद्ध हिंदी में I don't know क्या करें, उसमें रह सकता है। तो रेमेडीज़ क्या करनी है ऐसे जातक को? रेमेडी करनी है दोस्तों, एक तो सोना, केसर का तिलक, या अपने पिता की मृत्यु के बाद पीला धागा हम जिसे कहते हैं धारण करते हैं, अवश्य धारण करें। बट सोना और केसर तिलक तो लगाया करें। सोना इन the sense की कोई भी चेन या रिंग धारण करके रखें। दूसरा, चांदी के गिलास में पानी पिए, संभव हो सके तो एक छोटा सा गिलास ले लें। घर पे हैं तो कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा उसी में पानी का सेवन करें। और कोई भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम गिफ्ट में एक्सेप्ट ना करें। वीरवार वाले दिन चने की दाल, हल्दी और चने की दाल, हल्दी, एक चीज़ और भूल रहा हूँ मैं, नहीं सॉरी, चने की दाल, हल्दी पीले कपड़े में बांधकर दान दें। और चौथा है इसमें कि नीलम या हाथी के दांत की बनी हुई कोई भी वस्तु आपके घर में नहीं होनी चाहिए। तो ये दोस्तों कुछ रेमेडीज़ हैं Rahu in the eleventh house. Next video Rahu के ट्वेल्थ हाउस पर लेके आऊँगा। Thank you for watching.